आज के इस वीडियो में CA final and CMA final के SFM पेपर में Interest Rate risk management chapter में मई 2019 से जनवरी 2 के बीच में जो भी दो चार क्वेश्चन की जो मॉडिफाई करके जो भेज डाला गया है या थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करके जो डाला गया, एग्जामिनेशन का क्वेश्चन हो या आरटीपी का हो या एमटीपी का हो, उस सारे क्वेश्चंस पे हम लोग इसमें डिस्कशन करेंगे। अभी इस वीडियो का सॉरी इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और जो दूसरे चैप्टर का वीडियोज है उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ये देखते हैं question number 1.3। Following are the yield on zero coupon bond having a face value of 1000। अच्छा जी, maturity 1 year, 2 year, 3 year. Similar question है। फर्स्ट के सीरीज में जो हम लोगों ने 1 का ए 1 का बी जो सॉल्व किया था, 1 सी बी था, एग्जैक्टली वैसा ही क्वेश्चन है, बस इसके सेकंड पॉइंट में थोड़ा सा इसने इस सेकेंड पॉइंट में थोड़ा सा इन्होंने मॉडिफिकेशन किया है, तो बस इसी के लिए इस क्वेश्चन को हमने अलग से डाला है। अदरवाइज ये क्वेश्चन तो फर्स्ट के सीरीज़ में जो हमने सॉल्व किया था उसी में इसका ये रेफरेंस हम ऐड कर देते, बाकी काम चल जाता, जो कि जनवरी 2021 का है। और ये क्वेश्चन वगैरह को भी बच्चे ने झेल नहीं पाया, यानी कि इतू सा भी अगर कोई मॉडिफिकेशन कर दिया जाए टाइम वैल्यू का, चाहे वो क्यों ना एडजस्टमेंट हो, तब भी नहीं झेल पाते, इतना लॉजिक हम क्लियर करके पढ़ते। चलिए कोई नहीं, हमें क्या करना है, आइए देखिए। ये जो 1 ईयर 2 ईयर 3 ईयर का जो यील्ड दिया गया है इसका इंटरप्रिटेशन आपको पहले से मालूम है, याद रखना। ये जो सॉल्यूशन है ये इंस्टीट्यूट का है, थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा इंस्टीट्यूट का सॉल्यूशन। हमने जिस मेथड से आपको बता रखा है एग्जैक्टली वैसे ही फॉलो कीजिए, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। 3 साल का इन्फॉर्मेशन आपके सामने अवेलेबल है। ये रहा 1 ईयर 2 ईयर एंड 3 ईयर। देखिए क्या दिया गया है, बोला है कि 1 ईयर के मैच्योरिटी वाले जो भी बॉन्ड है, ठीक है, जीरो कूपन बॉन्ड है, उसका जो यील्ड आ रहा है वो 10% का, मतलब वो मैच्योर्ड हो जाएगा 1 ईयर में। तो हम कह सकते हैं यहाँ से यहाँ तक के मैच्योरिटी वाले कोई बॉन्ड अगर खरीदता बेचता हो तो उसका जो रिटर्न आएगा that is 10%। अगर 2 ईयर मैच्योरिटी वाले का यील्ड देखा जाए तो वो है 11%, यानी कि 2 ईयर कहाँ से, हम कह सकते हैं 2 ईयर यहाँ से, इसका जो रिटर्न है 11%। याद रखना एक साल का नहीं है, 11% per annum in first year and second year both, ये होता है इसका इंटरप्रिटेशन। ओके जी, आगे देखिए, ये थर्ड ईयर में बोला गया कि 3 ईयर वाले बॉन्ड है उसका 12% का रिटर्न होगा। तो ये देखिए, ये रहा 12%। अगेन ये जो होगा वो आपका पर एनम, यानी कि 3 ईयर का जीरो कूपन बॉन्ड किसी का होगा तो 3 ईयर तक का जो रिटर्न होगी हर साल 12% का होगा, ये इंफॉर्मेशन दे दिया। कहते हैं assume that The term structure of interest rate will remain the same. Term structure of interest rate will remain the same. You are required to calculate the implied 1 year forward rate. आपको याद होगा जो हमने क्वेश्चन नंबर वन ए वन बी जो सॉल्व किया था, वन सी बी था, है ना, वहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो एक चीज़ वहाँ पे ना सीधा बोला गया था कैलकुलेट फॉरवर्ड रेट, और मैंने बोला था कि देखो जी यहाँ तो अनलिमिटेड फॉरवर्ड रेट बन सकता है कि अच्छा जी दो महीने का फॉरवर्ड रेट क्या होगा एक साल के बाद, सिक्स मंथ का फॉरवर्ड रेट कितना होगा वन ईयर के बाद, सिक्स मंथ का फॉरवर्ड रेट कितना होगा टू ईयर के बाद, वन ईयर का फॉरवर्ड रेट कितना होगा टू ईयर के बाद। फिर मैंने बोला था कि जब क्वेश्चन में साइलेंट हो तो हम लोग क्या करते हैं कि वन ईयर का मैक्सिमम पीरियड लेके और फॉरवर्ड रेट निकाल देते, यानी कि आपको यहाँ पे दो फॉरवर्ड रेट निकालनी है, लेकिन इंस्टीट्यूट के नज़रिए में तीन फॉरवर्ड रेट होता है। देखते हैं, ये तो नया क्वेश्चन है, इंस्टीट्यूट ने शुक्र है आप अगर जाके मेरे रजिस्टर चेक करोगे तो मैंने आपको वहीं पे बोला था कि फर्स्ट ईयर का रेट जो होते हैं वो कभी भी फॉरवर्ड रेट नहीं होता है, वो हमारा स्पॉट रेट होता है। तो लगता है कि इंस्टीट्यूट को भी थोड़ा सा शर्म आया है और फर्स्ट ईयर वाले में कोई फॉरवर्ड रेट निकाल के नहीं दिया है। तो ये अच्छी बात है क्योंकि आज के जो रेट होती है वो फॉरवर्ड नहीं होता है, वो वो स्पॉट होता है। और यही चीज़ आप जाके रजिस्टर पे चेक कीजिए, वहाँ पे मैंने लिखवाया है कि इंस्टीट्यूट जो क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया था वहाँ फर्स्ट ईयर का भी फॉरवर्ड रेट निकाला के दिया था जो पीछे क्वेश्चन है उसके अंदर, लेकिन यहाँ एटलीस्ट फॉरवर्ड रेट लिख के नहीं दिया है। ये खुशी की बात है, हम कह सकते हैं चलो अच्छा है, ठीक है। अब यानी कि कौन कौन सी रेट हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, एक रेट हमें ये वाले पीरियड का निकालना है और एक रेट ये पीरियड का निकालना है, यानी कि दो रेट निकालना है आपको। देखिए इस तरीके की कैलकुलेशन फॉलो मत करो आप लोग, तो बोलेंगे कि फिर सॉल्यूशन क्यों छोड़ दिया। अब सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट का है, अब इसीलिए कम से कम इतना तो पता चले कि इंस्टीट्यूट कैसे सॉल्यूशन देता है। बाकी हमने आप इंस्टीट्यूट का बस ये मैच कराओ कि ये कितना दिया और आपका कितना आता है, बाकी मेथड आप अपना फॉलो कीजिए। आप मुझे बताओ पहला क्या निकालोगे, पहला निकालोगे आप ये वाले रेट, तो ये वाले रेट कैसे निकालेंगे बताओ, वन ईयर का forward rate at one year forward, यानी कि एक साल बाद एक साल का रेट। अगर ये किसी को निकालना हो, मैं निकाल ही देता हूँ आपको, देखिए कितना टाइम लगता है। आपको क्या करना है बताओ, वन ईयर का फॉरवर्ड रेट आफ्टर वन ईयर निकालना है, तो ये देखिए ये फर्स्ट ईयर का रेट कितना चल रहा है आपका टेन परसेंट, ये second first to second year का रेट कितना चल रहा है इलेवन परसेंट। ये फॉरवर्ड रेट आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है। कैसे निकाला करते थे, one plus point one zero multiply by one plus forward rate, है ना, ये कितने की इक्वल होगा, वन प्लस पॉइंट वन वन का स्क्वायर। बस यहाँ से फॉरवर्ड रेट निकाल लीजिए, पहला पार्ट खत्म हो गए। इसी में अगर आप सेकंड देखोगे तो सेकंड बोला गया है कि वन ईयर का फॉरवर्ड रेट कब होगा, एट टू ईयर फॉरवर्ड।
ठीक है, अब यहाँ पे मैं पूरा सॉल्यूशन नहीं देने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आपको इतना सारा इसमें इतना बहस करा हुआ है कि यहाँ टाइम स्पेंड करेंगे तो क्या, जहाँ पे जो डिफरेंसेज है या जो थोड़ा सा लैंग्वेज में जो प्रॉब्लम है वहाँ पे हम ज़्यादा डिस्कशन करेंगे। इस पे डिस्कशन करने का मतलब वेस्टेज ऑफ टाइम, क्योंकि इतना ज़्यादा करा हुआ है, इतने क्वेश्चंस वगैरह पे हमने सॉल्व किया हुआ है पूरे लॉजिक के साथ। इसमें क्या हमें करना है बताओ, कैलकुलेशन तो करना है तो कर लो कैलकुलेशन, इसमें कैसे निकालोगे बताओ। अब ये वाले पीरियड का अगर हमें फॉरवर्ड रेट निकालना है, ध्यान से देखो ये वाले पीरियड का, तो ये हो गया स्मॉल रेट, ये हो गया लॉन्ग पीरियड रेट, ये वाले रेट हमें कैलकुलेट करना है तो कैसे करेंगे बताओ। One plus point one one two year तक गया, ये वाले, ये आपका टू ईयर तक गया, ओके, तो पावर में कर दिया हमने two, multiply by one plus forward rate, ये कितने की इक्वल जाएगा बताओ, ये जाएगा one plus point one two का पावर कितना जाएगा थ्री। आप निकालिए, ये वाले फॉरवर्ड रेट यही आएगा फोर्टीन पॉइंट थ्री, ये वाले फॉरवर्ड रेट जो आएगा आपका ये आएगा आपका यही ट्वेल्व पॉइंट वन। ओके, तो ये पहला पार्ट हमारा हो जाता है। सेकेंड पार्ट में पढ़िए क्या कह रहे हैं, expected yield to maturity and price of one year and two year zero coupon bond at the end of first year. यही नहीं लोग झेल पाए, यही तो बस नया था। देखो ये तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ, तो ये तो सब बच्चे ने भी सॉल्व किया। यहाँ पे कुछ लोगों को यही नहीं समझ पाया कि at the end of the first year, यही नहीं समझ पाए। आइए वापस मैं इसको इरेज करके थोड़ा स्पेस खाली कर लेता हूँ, फिर आप देखिए क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ जो गिवन इन्फॉर्मेशन है वो अगर चेक करोगे तो ये हमारा थ्री इयर्स का है। चलो मैं आपके सामने यहाँ पे डालता हूँ, ये देखिए one year, two year and ये हो गया हमारा थ्री ईयर। यहाँ पे बोला गया है कि आपको यील्ड निकालना है एक साल वाले बॉन्ड का एंड दो साल वाले बॉन्ड का एक साल के बाद, यानी कि आप यहाँ बैठे हो, आपको यहाँ पे प्राइस निकालना है, यहाँ पे यील्ड निकालना है, ठीक है जी। यहाँ पे प्राइस निकालना है, यहाँ पे यील्ड निकालना है, दो केस में। कौन सी दो केस में? अगर बॉन्ड का लाइफ एक साल का हो, केस नंबर वन, अगर बॉन्ड का लाइफ दो साल हो, सेकेंड नंबर केस। बस दोनों में, दोनों कंडीशन में कैलकुलेट यही करना है, प्राइस एंड यील्ड, खत्म। आप मुझे बताइए जीरो कूपन बॉन्ड है, जीरो कूपन बॉन्ड का खासियत क्या है? रिडीम होता है फेस वैल्यू पे। मैं पहला ए वाले पार्ट की बात कर लूँ, इस वाले पार्ट की, यानी कि ये थाउजेंड रुपीज़ पे रिडीम होगी क्योंकि फेस वैल्यू इसका थाउजेंड है। ये रहा देखो, थाउजेंड रुपीज़ पे रिसीव होगी। अब मुझे बताइए यहाँ वाले बॉन्ड का प्राइस यहाँ के लिए निकाल रहे हो आप कौन सी टाइम पे? ये देखो इस वाले, ये है जीरो पीरियड, ये है वन ईयर, ये है टू ईयर, थ्री ईयर। आप मुझे बताओ ये वाले जो कैश फ्लो है वन थाउजेंड को, इसको पीछे करके यहाँ पे ला रहे हो, यहाँ पे इस डेट पे कितने दिन से डिस्काउंट होगा? वन ईयर का। तो आप मुझे बताइए प्राइस क्या आ गया एक साल बॉन्ड के लिए, थाउजेंड डिवाइडेड बाय, आप बताओ अब यहाँ जो डिस्काउंटिंग होगी वो किस रेट से होगा?
ये पीरियड का डिस्काउंटिंग तो इस पीरियड के रेट से ही होगा ना, और अभी अभी आपने निकाला one year forward rate one year from now, one year forward rate one year from now जो आपने कैलकुलेट करा था अभी जो मैंने इक्वेशन दिया था उसमें ये आएगा, यानी कि आपको जो डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा यहाँ पे 12.01% से। तो देख लीजिए कितना प्राइस आता है, डिवाइडेड बाय 1.1201, ये प्राइस जो आएगा आपका 982.78, 892, 892 पहला वाले केस में 892.78 का आएगा, 892.78 का आएगा, ये रहा बस। अब यील्ड कितना होगा तो आप मुझे बताओ, यील्ड जो होगा रेट ऑफ रिटर्न है, तो रेट ऑफ रिटर्न तो वही एक साल का जो रेट यूज किया वही तो होगा, तो यही हमारा काम बन जाएगा। अच्छा 2 इयर्स वाले में चले तो क्या होगा, 2 इयर्स वाले में आप ध्यान से देखिए, मैं इसको इग्नोर कर दिया, अब 2 इयर्स वाले में चलते हैं, यानी कि रिडीम कब होगा, यहाँ पे फेस वैल्यू पे। अब मुझे बताइए इसको डिस्काउंट करके लाना है यहाँ पे, तो कितने बार से डिस्काउंट होंगी, 2 पीरियड से। लेकिन अब जब डिस्काउंटिंग करने जाओगे तो रेट कौन सी यूज करोगे, ये देखो इस पीरियड में अलग रेट चल रहा है, ये वाले पीरियड 2 साल के बाद 1 साल का रेट ये था ना, ये वाले, ये वाले जो निकाला था अभी आपने, जो मैंने डायग्राम बनाया था, कैलकुलेशन इंस्टीट्यूट ने अलग किया है कि इंस्टीट्यूट के ये फॉलो नहीं करना है, ठीक है। ये क्या करा है नहीं करा सब भूल जाओ, जो मैंने बताया वो कीजिए, लेकिन आंसर जो आएगा वो यही आएगा हमारा भी, ठीक है। आइए वापस, तो ये 14 पॉइंट यानी कि यहाँ से यहाँ तक आपका 14.03 से डिस्काउंट होगा, और फिर ये वाले जो पीरियड है इसका तो रेट 12.01 चल रहा है ना, और इसका 14.03। याद करो एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन भी है एग्जैक्टली इसी के ऊपर वाले क्वेश्चन, यानी कि फर्स्ट के सी होगा या डी होगा या ई होगा जो भी है, उसमें आपको याद होगा फॉरवर्ड रेट दिया गया है और बॉन्ड का प्राइस निकाल रहे हो, और उसी क्वेश्चन के अंदर बीटा गिवन है और कहते हैं इंट्रिंसिक वैल्यू निकाल दो और, और मार्केट प्राइस निकालो, और मैंने बोला था उस क्वेश्चन के अंदर बीटा का जो इन्फॉर्मेशन है वो गलत है, क्योंकि उसने क्या करा है इंट्रिंसिक वैल्यू को बीटा से मल्टीप्लाई करके और मार्केट प्राइस निकाला, ये कभी नहीं होता है। बीटा जो होता है वो मार्केट के रिस्पेक्ट में होता है, ना कि अपने इंट्रिंसिक वैल्यू के रिस्पेक्ट में होता है। याद आ रहा है कुछ धुंधला धुंधला? एग्जैक्टली उसमें भी तो यही काम किया था, दो रेट से डिस्काउंट होगी, ठीक है। 1000 को यहाँ से यहाँ तक लाओगे 14.03 से, यहाँ से यहाँ लाओगे 12.01 से, तो कैसे निकालोगे बताओ, 1000 डिवाइडेड बाई 1.1403, ये आ गया आपका कहाँ पे, ये बीच में, और फिर एक बार 12.01 से डिस्काउंट करोगे तो डिवाइडेड बाय 1.1201, ये आ गई आपका जो प्राइस आएगा 782.93, ठीक है, 782.93, ये देखो 782.93, बस खत्म हो गए। और यील्ड कितना होगा, हाँ ये रहा सवाल। अब यील्ड की बात है तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ का प्राइस आपको आ गया, ध्यान से देखो दो तरीका है इसको निकालने का, या तो इस दोनों को मर्ज कर दो, ये दोनों रेट को मर्ज कर दो, मर्ज करना सिखाया आपको, दो छोटे छोटे रेट का रे, दो छोटे छोटे पीरियड का rate one plus point one two zero one छोटे पीरियड का रेट, एक और छोटे पीरियड का rate one plus point one four zero three, Is equal to long period rate, और वही लॉन्ग पीरियड रेट निकालना है, इसका पावर चला जाएगा हमारा टू। यहाँ से आर निकाल लोगे काम चल जाएगा। या दूसरा तरीका ये है, देखो यहाँ के हज़ार रुपये का बॉन्ड यहाँ का कितना बना 782.93, तो ऐसा कौन सी रेट होगा बीच में आर, तो वन प्लस आर का स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे किस पे, 782.93 पे, तो ये किसने के इक्वल होगा हज़ार का। यहाँ से आर निकाल लोगे, यही आपका यील्ड हो जाएगा, वाई टी एम हो जाएगा, जो कि 13.02% आएगा। ये था क्वेश्चन नंबर 1.3 जो कि बहुत आसान था। एक छोटा सा एडजस्टमेंट बच्चे नहीं कर पाए क्योंकि उसको एक साल एंड का जो इंटरप्रिटेशन है वो भी नहीं कर पाते। अगर ये क्वेश्चन आप लोगों में से किसी ने जनवरी 2021 में अपीयर हुए थे और इतना भी अगर नहीं झेल पाए इस क्वेश्चन के अंदर, तो मैं कह सकता हूँ आपको अभी कॉन्सेप्ट का लॉजिक बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करना है। टाइम वैल्यू का कॉन्सेप्ट आपका अभी क्लियर नहीं है, इसीलिए इतना भी एडजस्टमेंट आप नहीं कर पाए। ठीक है, चलो आपको पहले ही बता रखा है Interest Rate risk management कुछ नहीं है, ये टाइम वैल्यू के जो चैप्टर है उसका एक्सटेंशन है। याद करिए हमारा पूरा का पूरा फोकस इस चैप्टर के अंदर सिर्फ एंड सिर्फ टाइम वैल्यू पे था। याद आ रहा है कुछ? चलो वापस आते हैं, कोई बात नहीं, नहीं याद आया तो आप लोग याद करते रहिए, हम बढ़ते आगे। क्वेश्चन नंबर 5.1, मुझे इसमें एक लाइन भी नहीं बोलना है। मैंने ये क्वेश्चन अलग से इसलिए डाल दिया था क्योंकि हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किया है ये क्वेश्चन कितने बार आया है आप काउंटिंग भी नहीं कर सकते हो, बुक पे जाके रेफरेंस देखिए आप अपना। ठीक है, इस क्वेश्चन के अंदर मैंने जो हम लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व किया है उसमें ये फिक्स इंटरेस्ट रेट निकालना होता था और सेटलमेंट अमाउंट दिया होता था। अभी क्या कर दिया, उल्टा कर दिया, सेटलमेंट अमाउंट निकालना है और फिक्स इंटरेस्ट रेट दे दिया। ट्रीटमेंट कुछ भी डिफरेंस नहीं है, याद है होगा आपको और आपको। तो ओवरनाइट ये फ्लोटिंग रेट पे यानी डेली बेसिस पे जो चेंज हो रहा है वो फ्लोटिंग रेट है। आपको अगर याद आ रहा होगा तो इसमें बस दो चीज़ ध्यान रखने वाली थी कि इसमें स्वैप, चलो पढ़ लेता हूँ क्वेश्चन एक बार, वैसे तो ये क्वेश्चन सबका पढ़ा हुआ है, फिर भी एक बार पढ़ लेते हैं क्या पढ़ना है इसको, मुझे नहीं पढ़ना, आप लोग पढ़ते रहिए। ठीक है, इतना बार सॉल्व किया हुआ क्वेश्चन को अभी क्या हम डिस्कशन करिए। देखो ये कह रहा है कि जो हमारा स्वैप स्टार्ट होगी वो ट्यूसडे को और ख़त्म हो जाएगी मंडे को। ठीक है, तो ये हो गया Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे। नहीं ना, बोल रहा है यहाँ पे कि आपका संडे जो हॉलीडे है तो संडे का नहीं आके ये मंडे का रेट हो जाएगा, ये वाले रेट जो हो जाएगा मंडे का। इसका मतलब एक दिन आपका हॉलीडे बना कौन सी, संडे। अब मुझे बताइए मार्केट में तो संडे का रेट नहीं है, तो संडे का इंटरेस्ट कैसे निकालो, क्योंकि ये जो रेट है ये आपका फ्लोटिंग रेट है और फ्लोटिंग रेट आपका डेली बेसिस पे चेंज हो रहा है। लेकिन सेटलमेंट जो होगी इसमें नेट सेटलमेंट होगी सेवन डेज के बाद, क्योंकि ये जो स्वैप है सेवन डेज का स्वैप है। तो ध्यान से सुनिए, याद करिए, थोड़ा बहुत अब रिवीजन भी हो जाएगा क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत आता है। One two three four five six and seven.
देखो स्वैप सेवन डेज का है, सेटलमेंट सीधा यहाँ पे होगी, सेटलमेंट तो यहीं पे होगी, लेकिन फ्लोटिंग रेट डेली चेंज हो रहा है, फ्लोटिंग रेट डेली चेंज हो रहा है। तो मैंने क्या बोला था, देखो यहाँ का रेट अलग है और अगले दिन का रेट अगर अलग है, जैसे हमारे केस में कितना बनता है 8.15 का, तो अगले दिन जैसे ही रेट 7.98 पे जाता है तो वहाँ पे क्या किया जाता है, जब रेट बदलते हैं तो हमारा जो पुराना रेट पे जो निकला हुआ इंटरेस्ट था वो कंपाउंडिंग किया जाता है। याद आ रहा होगा कुछ। तो हमने क्या करा, पहला दिन का इंटरेस्ट इस पे निकाला और यहाँ पे बोला गया 365 डेज, तो 1 डिवाइड बाय 365 डेज के बेसिस पे इंटरेस्ट निकालोगे और उसको पहले वाले पे ऐड कर दोगे। ये सिलसिला चलता रहेगा कब तक, फ्राइडे तक। जैसे सैटरडे को जाओगे, ये सैटरडे का जो रेट आएगा 8.15%, तो याद रखिएगा अब संडे का कोई दूसरा रेट नहीं है, तो संडे जो मार्केट में प्रिवेल कर रहा होगा वो सैटरडे वाले रेट प्रिवेल कर रहा होगा। तो ये जो सैटरडे का रेट होगा ना, इस पे दो दिन का इंटरेस्ट सीधा निकालेंगे। फिर यहाँ पे थोड़ा सा डिस्प्यूट ये आता है कि सर बाकियों में तो आपने डेली कंपाउंडिंग किया, या टू डेज के कंपाउंडिंग कैसे करेंगे। मैंने आपको लॉजिक दे रखा था कि बैंक का जो कैलकुलेशन चलता है वो छुट्टी दिन पर जाके आपको सिस्टम ऑन करके आपका इंटरेस्ट कैलकुलेशन करके नहीं देगा। समझ में आया? क्योंकि बैंक के जो जितने भी कैलकुलेशन होते हैं सारे सॉफ्टवेयर बेस होते हैं, और सॉफ्टवेयर बेस्ड कैलकुलेशन तब होगा जब वहाँ पे सॉफ्टवेयर रन किया जाएगा। और ये सारे चीज़ मैंने टाइम वैल्यू में आपको कैलकुलेशन बता रखा है। इवन जो पासबुक पे हम लोग कैसे इंटरेस्ट मैच कराते हैं, बैंक वाले कैसे पासबुक का इंटरेस्ट कैलकुलेशन करते हैं, अपने इंटरेस्ट सारा मैंने बता रखा है, वहीं पर सारा डिस्कशन कर रखा है। और वहीं पर मैंने बताया था कि बैंक की जो कंपाउंडिंग होते हैं एक्यूरेट नहीं होता है। बैंक की कंपाउंडिंग वन डे पे भी हो सकता है, बैंक का कंपाउंडिंग टेन डेज पे भी हो सकता है, बैंक का कंपाउंडिंग थ्री मंथ पे भी हो सकता है। ये सब चीज़ और मैंने इसीलिए बताया था कि जैसे हर बैंक जो होता है थर्टी फर्स्ट मार्च को मान लीजिए इंटरेस्ट क्रेडिट करता है सारे अकाउंट होल्डर को, तो जिसने जिसने ट्वेंटियथ मार्च को अगर बैंक अकाउंट ओपन करा होगा उसको ट्वेंटियथ मार्च से थर्टीएथ मार्च टेन डेज के इंटरेस्ट को पहले एकुमुलेट करके वो आपके अकाउंट में क्रेडिट कर देगा और कंपाउंडिंग आपका टेन डेज पे ही शुरू हो जाएगा। जबकि वही दूसरे अकाउंट होल्डर जिसका पुराना अकाउंट होगा उसको थ्री मंथ का इंटरेस्ट आपको क्रेडिट करके और तब कंपाउंडिंग शुरू करेगा। इसका मतलब बैंक के कैलकुलेशन में एक्यूरेट कंपाउंडिंग कभी भी नहीं चलता है। यहाँ पे एग्जैक्टली वही सेम चीज आता है कि सैटरडे और संडे को सेम रेट होने की वजह से इकट्ठा आप क्या करिए, दो दिन का इंटरेस्ट चार्ज करिए और वो उसके बेसिस पे आप क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको फ्लोटिंग इंटरेस्ट आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ का फ्लोटिंग इंटरेस्ट आ जाएगा, जैसे यहाँ पे निकाला गया ये फ्लोटिंग इंटरेस्ट हो गई। और फिक्स इंटरेस्ट हम जो हम लोगों ने जो कैलकुलेशन किया था उसमें क्या था, जो क्वेश्चन सॉल्व किया था उसमें सेटलमेंट अमाउंट दिया होता था, तो फ्लोटिंग इंटरेस्ट में हमने सेटलमेंट अमाउंट एडजस्टमेंट कर दिया तो फिक्स इंटरेस्ट रेट आ गया, है ना। लेकिन यहाँ क्या करा है, इसने फिक्स इंटरेस्ट भी दे दिया है। अब यहाँ पे डेली कंपाउंडिंग करने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे रेट बदल नहीं रहा है, तो इकट्ठा आप सेवन डेज का पूरा इंटरेस्ट कैलकुलेशन करोगे, जितना अमाउंट आपका प्रिंसिपल है टेन करोड़ पे डायरेक्टली निकालोगे आप, एक ही बार निकालोगे एट परसेंट से सेवन डेज के लिए, ये अमाउंट इतना आ गया, दोनों का डिफरेंस जो है आपका सेटलमेंट अमाउंट आ गया। इससे ज़्यादा आसान क्वेश्चन क्या मिलेगा आपको बताओ। ये एम टी पी नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी का क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट के सी पे। ये क्वेश्चन मई 2019 के ओल्ड सिलेबस में आया था, लेकिन यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है डिस्क्लेमर, पहले इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। This is wrong question, but corrected in November 2020, see question number 8D below. यही सेम क्वेश्चन अभी इंस्टीट्यूट ने पूछा नवंबर 2020 में, यही क्वेश्चन 8D, मतलब सिमिलर क्वेश्चन पूछा लेकिन उसको करेक्शन किया। ये जो क्वेश्चन पूछा गया था ये क्वेश्चन मिस्टेक था। क्यों मिस्टेक था? क्योंकि ये अभी आपको अगर लॉजिक रिकॉल करोगे इंटरेस्ट रेट स्वैप का, इंटरेस्ट रेट स्वैप में जो इंटरेस्ट कॉस्ट रिडक्शन की बात होती थी वहाँ पे हमेशा जो आपका अपना ओन चॉइस कॉस्ट होता था, जो सोचा हुआ कॉस्ट होता था कस्टमर का, वो ज़्यादा होता था और स्वैप डील कॉस्ट कम होता था, जिसकी वजह से सेविंग पॉसिबल था। इस क्वेश्चन के अंदर क्या किया है कि जो सोचा है वही सस्ता है। इस केस में स्वैप डील पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन इंस्टीट्यूट ने फिर भी उसको ज़बरदस्ती सॉल्यूशन दिया है। वैसे इंस्टीट्यूट ने खुद रियलाइज़ किया है कि हाँ हमसे मिस्टेक हुआ है, तभी उसने सेम क्वेश्चन रिपीट किया है नवंबर 2020 में, लेकिन जब इस क्वेश्चन को रिपीट किया इंस्टीट्यूट ने तो अब इसने करेक्ट क्वेश्चन दिया जो क्वेश्चन में मिस्टेक था। अब सवाल पैदा होता है कि सर यही क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए तो? आप देखिए, अगर मान लीजिए मैं उनके लिए बात करूं जो मई 2019 में अपीयर हुआ था, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मुझे बोला कि सर हमने यहाँ पे लिख दिया कि स्वैप डील पॉसिबल नहीं है, अब दूसरा कोई उपाय है नहीं, लेकिन बाद में उस स्टूडेंट ने मुझे ये फीडबैक नहीं दिया कि क्या उसको मार्क्स मिला इस पे या नहीं मिला। हो सकता है उन्होंने सर्टिफाइड कॉपी ना मंगवाया हो, ठीक है। तो मैं फिर से अगेन रिपीट करता हूँ, आपके सामने कोई अगर नया सिचुएशन आता है और वहाँ पे कुछ ऐसे मिस्टेक्स अगर आपको झेलना पड़ता है तो आप दिमाग में रखो अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन। हमें इस क्वेश्चन के इंफॉर्मेशन से क्या नज़र आता है वो आप अप्रोप्रिएट सॉल्यूशन दीजिए। 90% चांस है कि मार्क्स मिलेंगे, 10% चांस है अगर मार्क्स नहीं मिलता है तो कोई नहीं, वो आपका स्टैंडर्ड डेविएशन SFM का 10 से 15 मार्क्स की, वो 10 टू 15 मार्क्स का स्टैंडर्ड डेविएशन का वेरिएशन है। आप सही सॉल्यूशन दोगे तब भी मार्क्स नहीं मिलेगा और गलत सॉल्यूशन पे भी सही मार्क्स मिल जाता है। और ऐसे एग्जाम्पल मैंने बहुत सारे सर्टिफाइड कॉपी के आपके सामने रख के मैंने बता रखा है पीछे के वीडियोज वगैरह में, इसीलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं इस क्वेश्चन पे एक बार मैं डिस्कशन करता हूं आपके साथ, पढ़ता हूं बस क्या ये सही में सही है या नहीं है। देखिए ध्यान से, बोला है I M is an American firm having its subsidiary in Japan. Okay जी, ये जो है एक I am American है, ये याद रखना, ये जो I am वाले ये कहाँ से है, ये यूएसए से है, इसका सब्सिडरी जापान में है। एंड जे आई, ये है जे आई जापानीज फर्म, ये कहाँ से है, ये जापान का कंपनी है, ये यूएसए का है और ये जापान का है, ठीक है। Having a subsidiary in USA, कोई बात नहीं, सब्सिडरी हो ना हो, लिख के दे ना लिख के दे, कोई फर्क नहीं पड़ता हमें। They have, they have, they face the following interest rate, यानी कि यूएस में अगर कोई लोन लेगा, यूएस वाले कंपनी डॉलर में लोन लेगा तो उसको लिवो प्लस पॉइंट फाइव का रेट अप्लाई होगा। अच्छा, अगर वही जापानीज कंपनी अगर डॉलर में लोन लेगा तो उसके लिए लिबोर प्लस 2.5, क्योंकि आपको याद होगा डिफरेंट डिफरेंट क्रेडिट वर्दीनेस के पर्सन होता है, डिफरेंट डिफरेंट आपको जैसे अगर मान लीजिए आपका जो रेटिंग यानी कि क्रेडिट वर्दीनेस डिफरेंट है, आप बैंक में जाइए, जिसका हैसियत अच्छा है उसको सस्ते रेट पे बैंक लोन दे देता है, जिसका हैसियत बुरा है उसको महंगे रेट पे लोन देता है। एग्जैक्टली, और इसीलिए जो होते हैं वो इंटरेस्ट रेट क्या होता है, डिफरेंट होता है। और ये सारा चीज़ जो है आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल में मैंने बता रखा है। अगर किसी को लगता है इस टॉपिक पे आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है तो इसका वीडियो मैंने आज से बहुत दिन पहले, डेढ़ दो साल पहले पूरा फुल इंटरेस्ट रेट स्वैप का ही वीडियो डला हुआ है, फुल, यानी कि उसमें कोई ऐसा नहीं कि रिवीजन टाइप का कुछ है, पूरा फुल कवरेज के साथ, यानी कि जितने भी एग्जाम्पल होता है पूरे एक एक एग्जाम्पल के साथ बता रखा है कि कैसे स्वैप डील पॉसिबल होता है। और वो एक ऐसा डील है जिसमें तीनों के तीनों पार्टी, दो जो दो पार्टी होते हैं और एक इंटरमीडिएरी होता है, वो तीनों के लिए वो बेनिफिशियल होता है। बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है अगर किसी को इसका लॉजिक क्लियर है। नहीं क्लियर है लॉजिक तो बस रट्टा लगाते रहिए कि जो सोचा है उसका उल्टा लोन लेंगे और फिर हम स्वैप करके इसको रिम्बर्स करा के उसको ऑब्जेक्टिव पहुंचाते रहेंगे। रट्टा लगा लीजिए, आपको कभी पता नहीं चलेगा कि उसके अंदर हो क्या रहा है। और यही रीजन है कि जिसने ये क्वेश्चन बना के सॉल्यूशन दिया है उसकी भी हालत यही है, रट्टा लगाया हुआ है, कंपैरेटिव एडवांटेज कंपेयर करता है, डिफरेंसेज आ गए तो सेविंग आ गए, सेविंग को बांट दो, ये पता ही नहीं चला कि वो सेविंग कंपैरेटिव एडवांटेज का सेविंग आता कब है। वापस आइए, हाँ जी, यहाँ पे जेपी अगर मान लीजिए वही यूएस का पर्सन अगर जापानीज येन में लोन लेता है तो उसको लोन आता है फोर परसेंट पे और इसका four point two five percent पे। अच्छा जी, यानी कि ये हमेशा सिचुएशन ऐसा ही रहता है, जब भी अगर क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो सिंपल रटा रटा है इसका फॉर्मेट होता है। ये यूएसए वाले हो गए, ये हमारा जापान वाले हो गए। अब आगे बढ़ते हैं, यहीं से आपका लैंग्वेज में प्रॉब्लम है। I M wishes to borrow USD, यानी कि I am ने यूएसडी बोरो करना चाहा है, यानी कि इसका जो ओन चॉइस है, खुद से जो सोच के बैठा हुआ है वो ये है, याद रखना, ठीक है। And floating rate, at floating rate, ठीक है। एंड जे आई, जे आई यानी कि वो एंटिटी, जे वाई मतलब Japanese yen at fixed rate, वो जापानीज जे पी वाई लिखना चाहिए था इसको, जे वाई लिखा हुआ यहाँ पे, ठीक है। ये जे वाई ना हो के जे पी वाई होता तो ज़्यादा अच्छा रहता, ठीक है। अब पता नहीं इसमें हमारा टाइपिंग मिस्टेक है या इंस्टीट्यूट का ऐसे था, मुझे याद नहीं है, अब उस पर ज़्यादा बहस नहीं करना है, समझ आ गई तो बात हो गई। हाँ, तो ये बोलता है फिक्स रेट पे लोन लेंगे, और कौन सी लोन लेगा, एन लेगा, तो एन वाले का रेट ये जाएगा। देखिए ध्यान से, ये जो मैंने सर्कल किया है ना, ये खुद सोचा हुआ कॉस्ट है, इससे सस्ता जब होता है तभी जाके स्वैप डील पॉसिबल होता है। यहाँ पे देखिए दोनों को अगर मैं लूँ तो इन दोनों का जो कॉस्ट आता है कंबाइंड कॉस्ट, ये आता है लाइबोर प्लस 4.25 प्लस 0.5 यानी कि 4.75%। ये सोच के बैठा है इंटरमीडियरी के पास, जो इंटरमीडियरी इन दोनों को मिलवाता है। और जब इंटरमीडियरी करता क्या है, ये जो पार्टी है यूएस वाले पार्टी आईएम, उसको कहता है कि तू इस रेट पे लोन ले। किस रेट पे? 4% पे। ये क्यों कहता है, ये सब लॉजिक मैंने उस एग्जांपल के साथ दे रखा है। तो ये 4% पे, और जापानीज जो एंटिटी है उसको बोलता क्या है कि आप लोन लो लो इस रेट पे। और ये जो रेट होता है ना, ये दोनों, ये दोनों रेट सस्ता होने की वजह से यहाँ सेविंग जनरेट होते हैं, जो कि सारे के तीनों पार्टी यहाँ पे शेयर करता है। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे लाइबोर प्लस 6.5% अगर देखोगे तो स्वैप डील में जो टोटल कॉस्ट आ रहा है वो आ रहा है लाइबोर प्लस 6.5%, यानी कि स्वैप, यानी कि स्वैप डील में जो है, स्वैप डील में कॉस्ट ज़्यादा आ रहा है। देखो ध्यान से, खुद सोच के बैठा है 4.75 और स्वैप डील में जा रहा है 6.5। जब स्वैप डील में ही आपका कॉस्ट ज़्यादा आएगा तो आप सेविंग कहाँ से करोगे और वो सेविंग कहाँ से आप बांटोगे। ज़बरदस्ती का कैलकुलेशन, इसका डिफरेंस लेके सेविंग मान लिया है और इसमें से वो सेविंग माइनस कर दिया और इसमें से वो सेविंग माइनस करके और बोला कि हाँ स्वैप डील पॉसिबल है, जो कि आप आंसर देने के लिए दे दीजिए। लेकिन अगर यही डायग्राम बना के कोई बोलेगा कि आप वेरीफाई कर दो तो किसी भी हाल में आपका डायग्राम पे वेरीफाई नहीं होगा, क्योंकि ये सेविंग यहाँ पे है ही नहीं, स्वैप डीलर का बहुत ज़्यादा लॉस आ जाएगा। ठीक है, ये सॉल्यूशन आपको प्रीफर करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा स्वैप डील नहीं है बोल दीजिए। अब एग्जाम में नहीं आएगा, इस बात का 99% श्योरिटी है, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने वही सेम चीज़ों को यहाँ पे करेक्शन करके दे दिया है। आप पढ़ के देखिए क्या कह रहे। एक इंडियन फॉर्म है एंड इट्स सब्सिडरी जापान में है और एक जापानीज फॉर्म है, इसका सब्सिडरी इंडिया में है। ओके, तो आईबी कहाँ का है बताइए, ये है इंडियन, और ये देखिए जाकी कहाँ का है, जापान का। चलो सोचते देखते आगे क्या कहता है। Jaki wishes to borrow rupee, ध्यान से सुनिए, ये जो है जाकी, इसको रूपी बोरो करना है, तो रूपी वाले ये रहा रूपी, तो इसको ये वाले रेट अप्लाई होगा, यानी कि ये सोच के बैठा है जाकी। अच्छा, at a floating rate and I B wishes to borrow Japanese yen at a fix rate, यानी कि वो कह रहे कि इस पे बोरोइंग करेंगे हम। बहुत अच्छा, आगे देखिए द अमाउंट ऑफ लोन, बस हो गया। अब आगे तो पढ़ते रहिए आप, आगे क्या है, इसको सिंपल इफेक्टिव रेट निकालने को बोलेगा। अब देखिए जो, जो इन लोगों ने जो सोच के बैठा है, स्वैप डील क्या करता है, उसको अपोजिट करवाता है, यानी कि स्वैप डीलर इस जे जे आई बी को बोलता है कि तू इस पे लोन ले ले, ठीक है, और जाकी को बोलता है तू इस पे लोन ले ले। क्यों लेना है वो लॉजिक सब ऑलरेडी मैंने दे रखा है, ठीक है। अब आइए वापस, अब हम कहते हैं कि सोचो, देखो ये जो खुद सोच के बैठा है दोनों मिलके, देखिए कितना पे बैठा हुआ है, B P L R plus 4.5%। ये ओन चॉइस है। हमेशा अपना जो खर्चा होता है ना ज़्यादा होता है स्वैप डील बनाने के लिए। और स्वैप डील में क्या होता है, जो अनवांटेड कॉस्ट होता है उस पर हम लोग लोन लेते हैं। तो ये देखो, इसका अगर आप चेक करोगे, इसका अगर आप चेक करते हो ये प्लस ये, तो ये देखिए कितना बनता है आपका BPLR plus 2.75। और ऐसा नहीं है कि ये इकलौता क्वेश्चन है, आप बुक में जाके चेक करिए, कम से कम 10 से ज़्यादा क्वेश्चन ऐसे हम लोगों ने पहले भी डिस्कशन करा हुआ है और उन सारे क्वेश्चन के अंदर यही कंडीशन सेटिस्फाई होता है। जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगा स्वैप डील पॉसिबल ही नहीं है। याद आ रहा होगा ना कुछ जो हमने एग्जाम्पल दे रखा है, चार पार्टी का पूरे के पूरे सारे कॉम्बिनेशन बनाया था स्टार्टिंग में जो हमने कॉन्सेप्ट बिल्डअप किया है वहाँ पे। तो ये देखो, ये है स्वैप डील, ये है ओन चॉइस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो होता है ना, ये सेविंग होता है। ये देखिए कितने का सेविंग है बताओ, इसके जो बीच में सेविंग है आपका ये है 2.4.5 माइनस 2.75। ये देखा जाए तो 1.75% का सेविंग है। आगे पढ़ते क्वेश्चन में क्या बोलता है, देखिए, the amount of loan required by both the firm is same at the current exchange rate. वो सेम होना ही पड़ेगा क्योंकि आपको पता है स्वैप डील पॉसिबल ही तब होता है जब दोनों का जो रिक्वायरमेंट होते हैं वो इक्वल होता है। अगर रिक्वायरमेंट में डिफर करोगे तो कभी भी स्वैप डील पॉसिबल नहीं होता है। The financial institution may arrange a swap and require 25 basis point as its commission. जो स्वैप डीलर है, जो इंटरमीडिएरी इन दोनों को मिलवाएगा, वो कहता है हमें 25 बेसिस पॉइंट चाहिए, तो 25 बेसिस पॉइंट उसको दे दीजिए। बचेगा कितना बताइए, 1.50%। 25 बेसिस पॉइंट का मतलब 0.25%। आगे देखिए, commission gain if any so be shared by the firms equally. जो दो फॉर्म है ना, एक आईबी और जाकी, ये दोनों इक्वली करेगा, तो आईबी को भी मिलेगा कितना बताइए, 0.75, और जाकी को भी कितना मिलेगा बताइए, 0.75। अच्छा अब आगे देखिए, whether a swap can be arranged which may be beneficial to both the firm. हाँ बिल्कुल स्वैप पॉसिबल है। क्या करना होगा स्वैप के अंदर, आईबी को लोन लेना पड़ेगा बीपीएलआर प्लस पॉइंट पे, अनवांटेड पे, मैंने यहाँ पे लैंग्वेज में लिख के दिया या नहीं दिया है, यहाँ दिया है ना। हाँ स्वैप डील पॉसिबल होगी। करना क्या होगा, अनवांटेड कॉस्ट पे आईबी लेगा और फिर स्वैप डील करके इसको अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करेगा। ये भी अनवांटेड कॉस्ट पे लोन लेगा क्योंकि ये देखो ना अनवांटेड ही तो होगा इसका। ये लेगा बीपीएलआर प्लस पॉइंट फाइव पे, बीपीएलआर प्लस पॉइंट फाइव पे लोन लेगा, बीपीएलआर प्लस पॉइंट फाइव पे लोन लेगा, और जाकी कितने पे लेगा, 2.25 पे। ये जो अनवांटेड था, जाकी जो लेगा उसको 2.25 पे लेगा। टोटल सेविंग इतना 1.5 बनेंगे जो कि तीनों पार्टी बांट लेंगे। यही इसका स्वैप डील हो गया, बस काम खत्म है। आगे देखिए क्या करें, what rate of interest will be firm end of paying. Firm को कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा आप मुझे बताइए। जितना सेविंग होता है उतना आप अपने ओन चॉइस में से माइनस कर लो। तो खुद कितना सोच के बैठे हो बताओ, जितना सोच के बैठे हो उसमें से सेविंग अपना माइनस कर लो। अगर मान लीजिए जाकी को बोले तो इसको 0.75 का सेविंग है तो माइनस कर लो 0.75, यही आपका आंसर आ गया। इसमें से माइनस कर लो 0.75, आंसर आ गया। इससे ज़्यादा आसान क्वेश्चन क्या मिलेगा।
पहले से ही हमने क्लास में बोल रखा है कि अगर किसी को इंटरेस्ट रेट स्वैप में जो कॉस्ट रिडक्शन का लॉजिक अगर पॉसिबल क्लियर हो, जो हमने डेढ़ दो घंटे लगा के इसका लॉजिक क्लियर किया था, पूरे एक एक फ्रेमवर्क बना के, अगर वो क्लियर है तो कैलकुलेटर लीजिए और इसका सॉल्यूशन हो जाता है। इससे ज़्यादा आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता। चलो वापस आते हैं 8.3 पे ही क्या कह रहे हैं, जो भी क्वेश्चन है सारे इसी सीरीज़ का है, सब सिमिलर सिमिलर है, बस क्या था कि थोड़ा थोड़ा लैंग्वेज में डिफरेंट डिफरेंट थे। मुझे तो लगता है ये हमें, ये तो सेम ही क्वेश्चन आ गए, इसमें तो कुछ अलग है ही नहीं, ठीक है, ये तो सेम ही क्वेश्चन है, आप इसको पढ़ लीजिए। बट ये मई 2019 का है, ये मई 2019 का, अच्छा ये था नवंबर 2000, मई 2019 ओल्ड सिलेबस 8 मार्क्स, ये क्या हो गया, मई 2019 old syllabus LIBOR plus point five four percent, LIBOR plus five five percent one percent I M J. अच्छा ये क्वेश्चन ना रिपीट हो गई है 8.3, व्हाट इज स्वैप, एक मिनट पढ़ लेता हूँ, बस दो, एक ही चीज़ तो पढ़ना है कि सोचा क्या है, सोचा क्या है। I am ने सोचा है मैं यूएसडी पे लोन लूँगा, I am ने, तो I am को यूएसडी ये दे दो, ये सोच के बैठा है। जे वाई को जापानीज एंड फिक्स रेट पे, ये हो गई, तो ये कितना है, LIBOR plus, LIBOR plus four point seven five, और जो स्वैप डील होगी वो four six point five. Same question है, वो रिपीटेशन है, ठीक है, गलती से रिपीट हो गया है, हो जाता है कभी कभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 8.4 पे आते हैं हम लोग अब। ये देखिए क्वेश्चन नंबर 8.4 कहते हैं, an Indian business house has decided to borrow dollar for its New York subsidiary. अच्छा, एक इंडियन बिजनेस हाउस है जो कि अपने यूएस के जो सब्सिडियरी है उसके लिए बोरोविंग करने का सोच रहा है। वैसे ही एक अमेरिकन एमएनसी है, has made up its mind to borrow Indian rupee. अच्छा ध्यान से सुनना, अब यहाँ पे जो इंडियन कंपनी है वो डॉलर बोरोइंग करना चाह रहा है, तो देखो ये है डॉलर का रेट, यानी कि ये अप्लाई होगा, ये सोच के बैठा है इंडियन कंपनी को डॉलर बोरो करना है और अमेरिकन एमएनसी को बोरो करना है इंडियन रूपी। तो इंडियन रूपी ये रहा ना, इंडियन रूपी का लोन, रूपी लोन कौन लेगा, अमेरिकन, तो ये रहा, ये वाले रेट अप्लाई होगा। अच्छा चलिए, तो ये वाला ये दोनों सोच के बैठा है जो हमने भी सर्कल किया है। आगे पढ़िए, the amount required by the two companies is the same at the current exchange rate. वो बोलना ही पड़ेगा, अदरवाइज स्वैप डील पॉसिबल नहीं होगा। The companies have been quoted the following interest rate, ये कुछ इंटरेस्ट रेट मिला उनको। Both the Indian business house and American multinational carries out their banking operation through the same multinational bank. एक ही बैंक में दोनों जने ट्रांजैक्शन करता है और जिस बैंक में दोनों ट्रांजैक्शन करता है वो multinational bank comes to know the situation faced by two companies. ये दोनों का जो सिचुएशन है वो फेस, ये पता चलता है उसको, and and plan to design a swap, यानी कि इसमें इंटरमीडियरी जो हो गया वो इंटरमीडियरी कौन हो गया, मल्टीनेशनल बैंक इसके बीच में मिलन करवाने वाले पार्टी हो गया। अच्छा जी, the bank will be assuming all foreign exchange risk. वैसे कोई रिस्क होता नहीं है जहाँ पे ये स्वैप डील पॉसिबल होते हैं, कोई रिस्क नहीं होता है क्योंकि लेना देना रिम्बर्स करा के सेम कर देते हैं। अच्छा जी, situation faced by the two bank and plans to design a swap. As the bank will assuming all foreign exchange risk, it plans to receive total 50 basis point per annum, यानी कि मल्टीनेशनल बैंक को कितना चाहिए, 50 बेसिस पॉइंट इतना चाहिए, and also plan to make this swap equally attractive to both the companies. 0.5 swap dealer को दे दो, जो बैलेंस बचेगा उसमें एक आपका आएगा इंडियन वाले और एक आएगा आपका अमेरिकन वाले, दोनों को इक्वली क्या करना है आपको बांट देना है। अच्छा, what will the what will the design of the swap be, swap का डिजाइन कैसा होगा? बस सिंपल, क्या करोगे बताइए, सोच के देखो। जो सोच के बैठा है यहाँ पे ये और ये सोच के बैठा है, यानी कि खुद का जो ओन चॉइस कॉस्ट है वो कितना है बताइए, यह है 9.5 प्लस 4, ये आता है आपका 13.5% का खुद सोच के बैठा हुआ है। जो स्वैप डील होगा वो अपोजिट होगा, वो होगा 9 एंड 3। ये देखो 9 एंड 3 आपका 12% है स्वैप डील का, और ये होना ही पड़ेगा, नहीं होगा तो कभी स्वैप डील पॉसिबल ही नहीं होगा। तो आप मुझे बताइए इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है दैट इज द सेविंग. आप मुझे बताओ सेविंग कितना आता है इसमें, इसमें जो हमारा सेविंग आ गए वो आ गए 1.5% का। इंटरमीडियरी ने यानी कि मल्टीनेशनल बैंक ने क्या बोला कि हम कितना लेंगे, उसने बोला हम 0.50 ले लेंगे। तो आप बैंक का पोर्शन अगर 0.5 दे देते हो तो आप मुझे बताइए बचा कितना, 1%। बोला था इक्वली अट्रैक्टिव टू बोथ, यानी कि आपको इंडियन फर्म और अमेरिकन दोनों के लिए, इंडियन को भी देना है आपको कितना बताइए 0.5%, और यहाँ पे जो यूएस वाले था उसको भी देना है कितना 0.5%। यानी कि हम कह सकते हैं तीनों के लिए इक्वली ही बट गया, सॉरी तीनों के लिए इक्वली हो गया, ये स्वैप डीलर, ये इंडियन और ये यूएस है, तो ठीक है इक्वली हो गया। अब बोला था कि इसके स्वैप डील पॉसिबल है, हाँ, इतना सेविंग कैलकुलेट कर देना है आपको। देखो इंस्टीट्यूट ने ये जो कैलकुलेशन करके दिया है इसको तो सबसे पहले इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको, जिस तरीके से हमने आपको सिंपल करके लैंग्वेज करके देता हूँ वैसे ही कीजिए, ठीक है। देखो इंस्टीट्यूट ने भी कैलकुलेशन वैसे ही करेगा, मैं आपको बता देता हूँ कैसे है। देखो ना, आप बस एक लाइन आपको कैलकुलेशन करके देना है कि ये सेविंग हो गए। आप मुझे बताइए अमेरिकन को नेट कॉस्ट कितना आएगा, जो सोच के बैठा है उसमें से सेविंग माइनस कर दो, इसमें से आपने सेविंग माइनस कर दिया, ठीक है जी, कितने का सेविंग मिला है 0.5 का, यानी कि इसका जो कॉस्ट आएगा 9% का। अमेरिकन फॉर्म का कॉस्ट 9% आएगा, ये जरूर लिख के देना है। ये देखो इंस्टीट्यूट ने भी लिख के दिया है कि अमेरिकन कंपनी का 9% का कॉस्ट आएगा। बस सिंपल, आप बस आंसर देख लीजिए, लैंग्वेज उसके फॉलो करने की जरूरत आपको नहीं है। आगे बढ़िए, अब हम आते हैं इसके पे, किसके पे, आ, ये इंडियन कंपनी के लिए। इंडियन कंपनी के लिए आप सोचते हो तो ये देखो फोर परसेंट पे सोच के बैठा था, ये टोटल तो हमारा काम हो गया सेविंग के लिए था बस, उससे और कुछ नहीं करना था हमें। अब इसका कॉस्ट कितना आएगा बताओ, जो सोच के बैठे उसमें सेविंग ले लो अपना, सो जो सोच के बैठे हो फोर परसेंट, आप अपना सेविंग माइनस कर लो फाइव परसेंट का, तो आप मुझे बताइए कितना आ गया, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, सिंपल। तो देखो ये जो इंडियन कंपनी, इसका नेट कॉस्ट कितना आएगा, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। ये देखो इंडियन कंपनी का नेट कॉस्ट आएगा थ्री पॉइंट फाइव परसेंट का, बस सिंपल, ये कैलकुलेशन करके देना है। अब रहती है सवाल कि ये क्या ये डायग्राम हमें बना के देना है या नहीं देना है, डिपेंड करता है कितने मार्क्स का है। वैसे ये मॉक टेस्ट पेपर का सीएमए वाले का क्वेश्चन है, दस मार्क्स का है। अगर टेन मार्क्स का हो तो आप डायग्राम भी बना दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन डायग्राम के लिए मैंने आपको बता रखा था, याद करोगे तो अनलिमिटेड कॉम्बिनेशन बनता है, अनलिमिटेड कॉम्बिनेशन बनता है इस रेट के साथ। इसीलिए ये रेट को तो ध्यान कभी देना ही मत कि इंस्टीट्यूट ने क्या लिया है, इस पे तो कभी भी ध्यान नहीं देना है, ठीक है, क्योंकि ये जो चार रेट है ना, ये अनलिमिटेड कॉम्बिनेशन बनता है। आप अपने हिसाब से जो सूट करता है, जैसे अच्छा लगता है, वो लेके आप इस डायग्राम को कंप्लीट कर दो और आप उसमें लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए वापस आते हैं, आप मुझे बताइए, और वैसे हम लोग जो डायग्राम बनाते हैं उसमें यहाँ नीचे नहीं लिखते हैं, याद होगा अगर आपको, तो हम लोग ऐसे बनाते हैं डायग्राम अपना, इधर लेते हैं इसको और ये इसका अपना ये बाहर लेते हैं, ये जो इधर नीचे लिखा है ना नीचे कर लेते हैं। आप मुझे बताओ अमेरिकन फॉर्म ने क्या सोच के बैठा है, बताओ। अमेरिकन सोच के बैठा है नाइन पॉइंट फाइव, तो अमेरिकन को जो अलग मिल रहा है ना वो रेट लीजिए। अमेरिकन को अलग रेट कौन सी मिल रहा है बताओ, थ्री परसेंट ना, उसके अपोजिट दूसरे वाले रेट, यानी कि अमेरिकन, सॉरी एक मिनट एक मिनट, हाँ अमेरिकन को लेना जो है उसके जो उसको दूसरा रेट मिल रहा है। अमेरिकन को नाइन पॉइंट फाइव का नाइन पॉइंट फाइव सोच के बैठे हैं, इसके लिए दूसरा चॉइस कौन सी है, अनवांटेड कॉस्ट लेना है तो थ्री परसेंट, इसका मतलब इसको यहाँ पे थ्री परसेंट पे करना है। अच्छा ये मार्केट से उठाएगा लोन। अब मुझे बताइए ये जो इंडियन कंपनी है, इंडियन कंपनी को चार परसेंट पे सोच के बैठा है, इसके अपोजिट रिवर्सल कौन जा रहा है, नाइन परसेंट। इंडियन का देखना है अपोजिट, तो नाइन परसेंट, तो इसको जो यहाँ पे रोट लेट लेना है नाइन परसेंट। अब मुझे बताइए सेविंग इनकॉर्पोरेट करना है दोनों को पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव, तो मैंने क्या बोला था याद है कुछ, कि जितना बाहर देता है उतना रिम्बर्स करा लो। यहाँ पे नाइन परसेंट रिम्बर्स करा लो, एट पॉइंट फाइव लिखने की जरूरत नहीं है, समझ में आ गए। तो जितना अनवांटेड लिया है वो स्वैप बैंक ने क्या कर दिया, जो स्वैप डीलर है उसने रिम्बर्स करा दिया, बाकी जो जितना का नेट कॉस्ट आ रहा है वो आप उनको दे दीजिए। समझ में आ गया बात, जितना उसका नेट कॉस्ट आता है वो आप दे दीजिए। तो आप मुझे बताइए इसका नेट कॉस्ट कितना आ रहा है, इंडियन कंपनी का है ना, ये इंडियन कंपनी, ये रहा इंडियन कंपनी। तो इंडियन कंपनी का कॉस्ट आ रहा था 3.5%, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करना, ये मत लेना, 3.5% ले लो। यानी कि हमने क्या किया, थोड़ा ध्यान से देखो, सेम ही चीज़ आता है, कुछ नहीं आता है। इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे 0.5 कम रखा है, यहाँ भी 0.5 कम रखा है। हमने क्या करा, यहाँ भी 0.5 ज़्यादा रख दिया, यहाँ भी 0.5 ज़्यादा रखा। नेट इफेक्ट ना तो बैंक पे कुछ गया ना इंडियन कंपनी पे गया, और ये आपको याद रखना आसान है। तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर डायग्राम किसी को बनाना हो तो डायग्राम के टाइम पे ये 8.5 मत लो, 3 मत लो, 9 लेके 3.5 लेके काम चलाओ, बस सिंपल। अब इधर 3 जा रहा है, आप यहाँ पे 2.75 भी मत लो, ठीक है, यहाँ सीधा 3% रिम्बर्स करो, नेट ऑफ हो गई। अब नेट ऑफ होने के बाद आप मुझे बताओ, अमेरिकन को, अमेरिकन को इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अमेरिकन का नेट कॉस्ट कितना आ रहा था बताओ, अमेरिकन का नेट कॉस्ट आ रहा था ना ये वाले 9%, तो अमेरिकन का जो नेट कॉस्ट 9% आ रहा है, तो आप यहाँ पे क्या कर लो पता है, 9% दे दो, ना ये लेने की जरूरत है ना ये। देखो आपका क्या हुआ, देखो हमने इंस्टीट्यूट ने जितना लिया है उससे 0.25 ऊपर लिया और यहाँ भी 0.25 ऊपर लिया, तो दोनों तरफ देना भी 0.25 ऊपर, लेना भी 0.25 ऊपर था, क्या कोई फर्क पड़ा? कोई फर्क नहीं पड़ा। यानी कि हम लोग अगर ये कंसीडर ना भी करें तो हमारा एग्जैक्ट सिचुएशन सेम रहेगा, और ये याद रखना आपके लिए क्या था, आसान था, ठीक है। तो इस तरीके से डायग्राम बना के आपके क्वेश्चन नंबर 8.4 हो जाता है। तो इसी के साथ आपका Interest Rate risk management का भी कुछ क्वेश्चन जो था वो ख़त्म हो जाता है। हम लोग नेक्स्ट चैप्टर Corporate Valuation में जो एक क्वेश्चन आया हुआ है नवंबर 2019 में, इसको भी देख लेते हैं हम लोग। बस एक ही क्वेश्चन है, ये मेनली आपका सिक्योरिटी वैल्यूएशन का जो ग्रोथ है, परपेचुटी तक जो आपका ग्रोथ मॉडल है, वही वाले कॉन्सेप्ट पे वैल्यू ऑफ द कंपनी निकलवा रहा है, यानी कि कॉन्सेप्ट आपका शेयर वैल्यूएशन का ही अप्लाई होगा। ध्यान से देखिए, Mister X a financial analyst intends to value the business of PQR Limited in terms of the future cash generating capacity, यानी कि फ्यूचर में जो कैश जनरेट कर रहे हैं उसके बेसिस पे हमें बिजनेस का वैल्यूएशन करना है। He has projected the following after tax cash flows, 1 2 3 4 5, 5 year का इसने कैश फ्लोज दे दिया, इसको हमें क्या करना है, प्रेजेंट वैल्यू में लाना है। आगे क्या कहते हैं, it is further estimated that beyond fifth year cash flow will perpetuate at a constant growth rate of 8% per annum, mainly on account of inflation. यानी कि कैश फ्लो क्या होगा, हर साल 8% से ग्रो करेगा बियॉन्ड फिफ्थ ईयर, यानी कि 5 साल तक तो यह है ही, सिक्स्थ ईयर ऑनवर्ड हम कह सकते हैं आपका ग्रोथ जो जाएगा वो 8% पर एनम का। The perpetual cash flow is estimated to be twenty thousand, sorry, 10,260 lakh at the end of fifth year. इस लैंग्वेज को अगर थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। इस क्वेश्चन की प्रॉब्लम बस यहीं पे है।
थोड़ा सा हिस्ट्री पे चले जाऊं अगर मैं, तो ये क्वेश्चन पहले दिसंबर 2009 में सीएमए में आया हुआ क्वेश्चन है ये, यानी कि ये क्वेश्चन पहले सीएमए में आया है और उसके 10 साल के बाद आफ्टर 10 इयर्स ये सीएमए पूछा है नवंबर 2019 के न्यू सिलेबस में। आपको पता ही है कि कॉपी पेस्ट करने की आदत है इंस्टीट्यूट की। सीएमए वाले इंस्टीट्यूट ने जो सॉल्यूशन दिया था वो सॉल्यूशन मुझे डाइजेस्ट नहीं करता था। सिंपली हम कह सकते हैं मुझे इस लैंग्वेज से प्रॉब्लम है जिस तरीके से लिखा है, और जो सीएमए इंस्टीट्यूट ने इंटरप्रिटेशन लिया था जो गलत इंटरप्रिटेशन था, एग्जैक्टली वही इंटरप्रिटेशन सीए इंस्टीट्यूट ने भी इसको कंटिन्यू किया है अपने सजेस्टेड के अंदर। एक बार पढ़ते क्या कहता है, ध्यान से देखिए। The perpetual cash flow is estimated to be 10,260 lakh at the end of 5 year. अगर कायदे से देखोगे थोड़ा लॉजिकली तो क्या लगता है, देखो जब अगर किसी बिजनेस में 1000 1000 क्यों जाना, मैं क्या सोचता हूँ नहीं सोचता हूँ that is irrelevant, छोड़ो हटाओ, जितना डिस्कशन करेंगे उतना ही बेकार की बातें हैं, ठीक है। जो कहता है इंस्टीट्यूट कर लो, ठीक है, छोड़ो, मेरा क्या सोचना है नहीं सोचना है, मेरे सोच मेरे पास रख दीजिए। क्वेश्चन क्या कहते हैं देखिए, the perpetual cash flow is estimated to be इतना at the end of fifth year, यानी कि परपेचुअल कैश फ्लो जो है, जो कि परपेचुएट कब तक होगा बताइए, इनडेफिनिट पीरियड तक at the rate of 8% per annum के बेसिस पे, वो कैश फ्लो का फिफ्थ ईयर एंड का वैल्यू है 10,260। इसमें बहुत सारे कुछ अटपटा है, लेकिन क्या कर सकते, कोई बात नहीं, क्योंकि फिफ्थ ईयर का कैश फ्लो अगर ये है ही तो क्या ये 10,260 क्या ये फिफ्थ ईयर का ये भी है, तो क्या ये जो फिफ्थ ईयर का है क्या ये अलग से है, क्या ये फिफ्थ ईयर का वैल्यू हमें फिफ्थ ईयर में ये मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, <coughs> बहुत कुछ है इसके अंदर सवाल है, ठीक है। तो अभी इंस्टीट्यूट क्या मानते हैं कि ये जो है हमारा परपेचुअल कैश फ्लो का फिफ्थ ईयर एंड का है, जो कि सिक्स्थ ईयर एंड पे अगर जाएगा तो ये सिक्स्थ ईयर के एंड पे ग्रोथ अप्लाई होगा कितने परसेंट का, 8% का। अच्छा मैं एक काम करता हूँ, पहले ग्रोथ अप्लाई कर देता हूँ, 10,260 प्लस 8%, ओके जी, ये आता है 11,080, कहाँ गए जी, 11,080.80। हम्म, चलो बढ़ते आगे देखते क्या है। What is the value of the firm in terms of expected future cash flows if the cost of capital of the firm is 20%? Discount rate आपको कितना यूज करना है, 20%। ये सिंपल सा क्वेश्चन बनता है, कैसा देखो, ऐसे क्वेश्चन तो आपने कितने सॉल्व किया है, इसका तो हिसाब भी नहीं रख सकते आप कितने सॉल्व किए, हिसाब ही नहीं है कुछ, इतना सॉल्व किया आपने। ठीक है जी, कितने साल की बात है फिलहाल, one two three four five and six year जी। ये कंटिन्यू है, ये चलता रहेगा। हाँ जी, zero one two three four five and ये सिक्स ईयर। अच्छा जी, अब देखिए इसमें वन सिक्स कुछ भी कैश फ्लो दिया हुआ है, अब क्या इसको रिपीट करना है, ठीक है, ये दिया है वन टू थ्री फोर फाइव कुछ वैल्यू दे रखा है, मुझे तो हिसाब सिर्फ किस में मिलाना है बताइए, यहाँ तक का तो दे रखा था। चलो फिफ्थ ईयर के ऑनवर्ड को मैं हिसाब मिला के बताता हूँ आपको थोड़ा सा। वन वन सेवन जीरो, ठीक है, ये जो परपेचुअल कैश फ्लो का जो फिफ्थ ईयर एंड का वैल्यू दिया था, फिफ्थ ईयर एंड का जो वैल्यू दिया था, ठीक है, वो एट परसेंट से ग्रो करेगा, क्योंकि परपेचुअल कैश फ्लो ये वाले, यानी कि वो कहना ये चाह रहा है कि जो हमने ये जो फाइव ईयर तक का कैश फ्लो दिया था ये वाले ग्रो नहीं करेगा, हमारा जो कैश फ्लो ग्रो करेगा ये ये वाले। अच्छा, यानी कि सिक्स्थ ईयर में कितना जाएगा, one one zero eight zero point eight zero, eight percent का ग्रोथ है ना, ten thousand two sixty plus ten percent, ten thousand two sixty plus eight percent, ठीक है, यहाँ तक सही है। ध्यान से सुनते चलिए, ये इनडेफिनिट पीरियड तक जाएगा हमारा। बताइए इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको डिस्काउंट करके कहाँ लाते हैं, फिफ्थ ईयर एंड में, तो value at end of fifth year आ जाएगा, कितना आएगा बताइए, eleven thousand eighty point eight zero divided by discounted बोला था उसने ट्वेंटी परसेंट और ग्रोथ चल रहा है हमारा एट परसेंट का। ध्यान से देखो, बोला था capital of the firm twenty percent और ग्रोथ है हमारा एट परसेंट का, तो आर आर माइनस जी ये हो जाएगा हमारा ट्वेल्व परसेंट, यानी कि one one zero eight zero point eight divided by point one two, ये वैल्यू आ रहा है आपका ninety two thousand three hundred forty, सही है। अच्छा, ये जो वैल्यू होगा इसको भी पीवी में लाइए, सेकेंड ईयर वाले वैल्यू को भी पीवी में लाइए, थर्ड ईयर वाले को भी लाइए, फोर्थ ईयर वाले को भी लाइए, ये फिफ्थ ईयर का वन वन सेवन जीरो भी लाइए, और ये जो सिक्स्थ ईयर का है इसको भी प्रेजेंट में लाइए, सही है। हाँ जी, तो बस इन सबको प्रेजेंट में ला दीजिए, आपका जो वैल्यू आ गया वही वैल्यू क्या होगा हमारा कंपनी का वैल्यू हो जाएगा। बस पहला पॉइंट खत्म हो गया। कुछ नज़र आया इस पूरे कैलकुलेशन के अंदर आपने क्या कुछ मिस कर दिया? अगर ये हमारा परपेचुअल कैश फ्लो था फिफ्थ ईयर एंड का, तो क्या ये वैल्यू हमारा कहाँ गया? ये क्या ये हमारा कैश फ्लो नहीं था? ये टेन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी जो था फिफ्थ ईयर एंड का, यहाँ का टेन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी, क्या ये मेरा कमाया हुआ नहीं था? अगर ये हमारा कमाया हुआ है तो ये गया कहाँ बताइए? पूरे कैलकुलेशन के अंदर सीन में से सारे गायब हो चुका है।
चेक करके देखो इंस्टीट्यूट ने क्या क्या किया है। देखिए एक तो इस वन सिक्स, ध्यान से देखते चलिए, मैं एक एक करके मार्क कराते जाता हूँ, उसको आप देखते चलिए। वन सेवन सिक्स जीरो को पी फैक्टर से लेके पीवी में ला दिया, बहुत अच्छा। फोर एट जीरो को पीवी में ला दिया, हम लोग तो ऐसे कैलकुलेशन करते हैं, इंस्टीट्यूट टेबल में करता है, करने दीजिए। सिक्स फोर्टी को प्रेजेंट में ला दिया, बहुत अच्छा। फोर्थ ईयर वाले एट सिक्सटी को भी प्रेजेंट में ला दिया, बहुत अच्छा। फिफ्थ ईयर वाले वन वन सेवन जीरो भी प्रेजेंट में ला दिया, बहुत अच्छा। अब इसने बोला PV of future cash flows up to fifth year, ये जो था ना ये वैल्यू, ये जो आ रहा था ये आपका वैल्यू, इसको प्रेजेंट में लाना है, तो nine two three four zero divided by one point two, पाँच साल का one two three four five, ये वैल्यू जो आ रहे हैं हमारा यहाँ का thirty seven one zero nine point four. ये जो वैल्यू आपका आ गई ये वाले, ये तो इन सब का सम है, ये सब का सम आ गए, ठीक है। यानी कि ये जो आपका one two three four five था, इस सब का सम तो ये आ गए। ये जो thirty seven one zero nine point four four जो रहा, थर्टी सेवन कहाँ गए, थर्टी सेवन वन जीरो टू, यानी कि पी फैक्टर यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा आएगा। क्वेश्चन में पी फैक्टर गिवन है तो आपको पी फैक्टर ही यूज़ करना चाहिए, मैंने टाइम सेव करने के लिए सीधा डिवाइड कर दिया था। अब देखो इसमें ये जो हमने निकाला था ninety two three four zero, ninety two three four zero को पाँच साल से डिस्काउंट करके पीवी में ला दिया, और ये वाले वैल्यू जो था वो पाँच साल का इंडिविजुअल, और इसको सम करके बोला ये हमारा इतना वैल्यू आ जाता है, ठीक है। पहला पार्ट का आंसर आ गए। इस पूरे सीन में जो डाइजेस्ट नहीं करने वाली बात है, ये जो आपका वैल्यू था टेन थाउजेंड टू हंड्रेड सिक्सटी, वो कहाँ गया, वो सीन से ही गायब हो गया, यानी कि ये हमारा कैश फ्लो था ही नहीं, ठीक है। कोई बात नहीं, आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर लो, यानी कि वो कहना चाह रहा था कि परपेचुअल कैश फ्लो जो हमारा परपेचुएट हुआ उसका वैल्यू। और एक चीज़ और सोचने वाली बात है, आप मुझे बताना पाँच साल तक आप वन थाउजेंड लाख कमा रहे थे और ऐसा क्या हो गया कि छठे साल से आपका सीधा ग्यारह हज़ार करोड़ का ग्यारह हज़ार एलेवन थाउजेंड लाख पे पहुंच गए, है ना। वापस आते हैं, the firm has outstanding debt, ठीक है, मैंने बोल तो दिया कि ऐसे याद रख लो, ऐसे ही आप याद रख लीजिए ये क्वेश्चन। अब क्या कर सकते हो, प्रॉब्लम इसकी थी, ये प्रॉब्लम इसका था जिसको कंटिन्यू किया किसने, इसने कंटिन्यू किया। अब इन लोगों की प्रॉब्लम है, कॉपी पेस्ट करने की आदत है, हम क्या कर सकते हैं। अब हम तो एग्जामिनर होते तब हम तो इसमें करेक्शन कर लेते हैं ना, इसके सॉल्यूशन को सजेस्टेड में भी करेक्शन करवा देते हैं। चलो वापस आते हैं, आइए इसमें देखिए क्या करें। The firm has outstanding debt of three six two zero lakhs, अच्छा इतना डेट है, एंड कैश बैलेंस आपका टू सेवन वन जीरो लाख है। Calculate the share holder value per share if the number of outstanding share is one five one point five lakhs. अच्छा, इतना नंबर ऑफ शेयर अगर आपका हो तो एक शेयर का वैल्यू बता दो, है ना।
क्या बोला है, calculate the share holders value per share, एक शेयर का वैल्यू निकालना है तो ठीक है, आपका कम सारे इक्विटी का वैल्यू निकाल दो, उसमें से आप नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दो। कैसे निकालोगे बताइए? ये जो अभी निकाला था आपने ये पूरे कंपनी का वैल्यू था, ये पूरे आपके कंपनी के वैल्यू थे और आपको याद होगा तो जिस जिसने पैसे दिया है कंपनी में सबका वैल्यू है वो वाले। तो इसमें से क्या करते हैं, आउटसाइडर वाले का जितना वैल्यू वो माइनस कर दे तो किसका बचेगा, इक्विटी वाले का। अब यहाँ कुछ लोगों का सवाल पैदा होता है कि सर कैश ऐड करेंगे और डेट को माइनस करेंगे। कैश को ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो हमने वैल्यू निकाला है वो सारे के सारे एसेट्स का वैल्यू है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कैश का वैल्यू अलग से, वो हमारे जो हमने जो वैल्यू निकाला है वो हमारे पूरे कंपनी का वैल्यू है, और ये कंपनी के वैल्यू में जितना fix assets, current assets, life, जितने भी चीज़ें सबका ऐसे वैल्यू है वो it includes cash and bank, bank balance also. अब यानी कि ये टोटल वैल्यू जो है सारे कैपिटल जहाँ जहाँ से फंड रेज किया है सबका वैल्यू है। इसमें से जो बाहर वाले को पे करना है वो आपको माइनस कर देना है। वो कितना माइनस करेंगे हम लोग, 3620। तो बस आपको जो वैल्यू आया था यहाँ पे ये वाले, इसमें से 3620 माइनस कर दीजिए, ये आपका इक्विटी का वैल्यू आ गया। नंबर ऑफ इक्विटी से डिवाइड कर दीजिए, नंबर ऑफ शेयर का, सॉरी शेयर का प्राइस आ गया। अगला पॉइंट में कहते हैं कि the firm has received take over bid from X Y Z limited of 225 per share, is it good offer. एक दूसरे कंपनी ने हमें ऑफर दिया है कि हाँ जी 225 पर शेयर के बेसिस पे मैं आपके कंपनी को खरीद लेता हूँ। किसको टेक ओवर है, बिड फ्रॉम एक्स वाई जेड ने बिड लगाया है किसको, पी क्यू आर लिमिटेड के बिजनेस के शेयर के लिए। तो आप मुझे बताइए आपका शेयर कितने का है, 241 का, और ये ऑफर कितने का दे रहा है, 225 का, सस्ता ऑफर दे रहा है। आप बोलोगे कि नहीं बेकार है, take over bid seems to be not good, बेकार है भाई। कैसे, जो चीज़ हमें लगता है कि जिसका प्राइस 241 का होना चाहिए वो आप कितने का ऑफर दे रहे हो, दो टू ट्वेंटी फाइव का, इतना सस्ता ऑफर दे रहे हो, हम कैसे बेचेंगे आपको, ये नहीं बेचेंगे। तो ये कॉर्पोरेट वैल्यूएशन का एक क्वेश्चन था।